जय हिंद दोस्तों, मैं आपका दोस्त अभिषेक, आपका एग्जाम क्रिकेट जोन पर स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आपको पता ही होगा हाई कोर्ट द्वारा निकाली गई वैकेंसी लगभग पैंतीस सौ के अप्रॉक्स है दोस्तों, और जिसमें दोस्तों ग्रुप सी की वैकेंसी के बारे में आज चर्चा करेंगे। और दोस्तों बहुत बड़े बदले बदला बदलाव इसमें हुए हैं और बदलाव को जानना जरूरी है, खासकर जो पुराने पेपर दे चुके हैं, ठीक है। तो सबसे बड़ा बदलाव दोस्तों आपको बता दें, ठीक है। चलिए दोस्तों बताने के पहले इससे बढ़िया सीरियल वाइज आपको देखते हैं क्या क्या चीज़ें मांगा है, ठीक है। आपको सब कुछ विस्तार से समझा दिया जाएगा, बता दिया जाएगा। और अंत में आपको दोस्तों पेपर डाउनलोड कैसे करें और इसकी मेरिट कितनी गई थी दोस्तों वो भी बताया जाएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहली बात देखिए दोस्तों, चौदह सौ तिरपन वैकेंसी आई हैं, आप देख सकते हैं इसमें दो वैकेंसी होती हैं, जूनियर असिस्टेंट और पेड अप्रेंटिस, ठीक। तो अगर आपको इसमें वरीयता मांगेगा दोस्तों पहले सबसे पहले आप पहले वाले को दीजिएगा, उसके बाद दूसरे वाले को दीजिएगा, ठीक है। उसका उसके बाद देखिए दोस्तों इसमें लिखा है there will be one common application form both group C, ठीक है। ऐसा जरूरी नहीं कि एक और दो पोस्ट के लिए अलग अलग फॉर्म भरना है, दोनों दोस्तों एक ही फॉर्म भरा जाएगा, ठीक है। दोनों का एक ही फॉर्म भरा जाएगा, उसमें ऑप्शन मांगेगा आप प्रेफरेंस किसको देते हैं, ठीक। पहला आप पहले को देंगे, दूसरा फिर दूसरे को दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए the number of the vacancy may be increase and decrease. देखिए वैकेंसियों की जो संख्या दोस्तों वो बढ़ती और घट भी सकती है, ये पहले ही बता दिया गया है, मेंशन कर दिया गया है। The candidate are required to submit online application from the aforementioned post candidate who apply the, देखिए दोस्तों बता दिया गया वही है पुराना, ठीक है, एक ही फॉर्म भरना है आपको। देखिए दोस्तों पीरियड क्या है, पीरियड इंपॉर्टेंट है, नोटिस कर लीजिए। छः से लेके सत्ताईस तारीख के बीच में पहले आपको सब कुछ कर देना है, ठीक है। उसके बाद देखिए दोस्तों दिखाया गया है ऑनलाइन एप्लीकेशन, ठीक है। अब इसकी योग्यता के बारे में बताया गया है, योग्यता दोस्तों वही मांगा गया है, इंटर के साथ आपको नॉलेज होना चाहिए हिंदी का। देखिए दोस्तों उर्दू जो लिखा है, उर्दू जरूरी नहीं है आपको, आपके पास अगर हिंदी भी हो तो काम चलेगा, क्योंकि 2014 में जो वैकेंसी आई थी कई लोग सिलेक्शन लिए, उनको कोई दिक्कत नहीं हुई है। और 2000 अभी क्या नाम है जो वैकेंसी दोस्तों आई हुई थी उसकी भी लगभग सिलेक्शन प्रोसेस में है, और उम्मीद दोस्तों फिर जता रहे हैं कि 10 से लेकर 12 तारीख तक के बीच में दोस्तों रिजल्ट आ जाना चाहिए, क्योंकि पहले कह रहे थे कि आयोग के मतलब कोई अध्यक्ष या कोई जज जो थे वो रिटायर हो गए हैं, लेकिन दोस्तों सुनने में आया है कि जो सचिव कोई बना दिया गया है, ठीक है, तो उनको अब रिजल्ट ही अनाउंस करना है, सब रिजल्ट बना हुआ पहले से ही है। चलिए दोस्तों देखते हैं, इसमें भी वही मांगा गया, देखिए मैं आपको बता दे रहा हूँ, ठीक। इंटर के साथ आपने दोनों टाइपिंग की हो, ठीक है, हिंदी इंग्लिश दोनों टाइपिंग आपको आनी चाहिए। देखिए दोस्तों ये ऑब्लिक मतलब ये नहीं है कि जो आप सोच रहे हैं कि ऑब्लिक लग गया तो अनिवार्य मतलब अनिवार्य नहीं वो आर्यता हो जाएगा, ठीक है। दोनों टाइपिंग दोस्तों अनिवार्य है आपको, ठीक है। उसके बाद देखिए दोस्तों रिजर्वेशन है, इसमें आपको रिजर्वेशन तो पता ही होगा, आरक्षण का नियम। मेन चीज़ दोस्तों यहाँ ये मेंशन करना है, देखिए वुमेन का जो दोस्तों बीस परसेंट क्षैतिज आरक्षण है, दो परसेंट डी एफ के लिए है, एक्स सर्विस मैन के लिए पाँच परसेंट है और फिजिकली चैलेंज के लिए तीन परसेंट, ठीक है। उसके बाद देखिए दोस्तों इसमें देखिए दोस्तों मैंने क्या लिखा है, तो फ्रेंड देखिए यहाँ लिखा है, देखिए आपका क्षैतिज आरक्षण के अनुसार ही देखिए देखा जाएगा। और दूसरी बात दोस्तों, आपको दो आरक्षण में से एक ही आरक्षण मिलेगा, जैसे या तो आप एज रिलेशन ले लीजिए या तो आपको रिजर्वेशन मिल जाएगा, ठीक है। या तो आप सीटों में आरक्षण ले लीजिए, या तो आपका अगर उम्र ज़्यादा हो गया है तो आपको जो एज का रिलेशन मिलेगा दोस्तों वो ले लीजिए, दो में से एक काम करना रहेगा, ठीक है। अगला दोस्तों देखते हैं, it is important the note of the such candidate, ठीक है। आपको जो स्टेट, दोनों स्टेट में पास होना ज़रूरी है, ठीक है। और उसके बाद ही दोस्तों आपका नंबर बनेगा, मेरिट बनेगा, ठीक। देखिए एग्जामिनेशन सेंटर दोस्तों कितने हैं, बत्तीस सेंटर हैं, ठीक है, जिसमें फैज़ाबाद, अब तो मुझे लग रहा है हट गया होगा, ये फैज़ाबाद अभी भी दिया है इन्होंने। तो देखिए दोस्तों मुझे याद है कि मैंने एक वीडियो भी बनाया था, ठीक है। उस वीडियो को मैंने ये बताया था कि एक दो लोग मतलब गलत गलत शब्द उन्होंने कह दिया कि क्या पुराना वो है, तो मैंने उनसे कहा कि 2014 से लेके अभी तक, ठीक है, उसके जियो मतलब जो शासनादेश होता है, जो उसके विज्ञापन की प्रतिक्रिया होती है दोस्तों, उसमें कोई भी मतलब बदलाव नहीं हुआ है। और सही बात है दोस्तों, कोई बदलाव नहीं होता है, सिर्फ बदलाव यही करते हैं टाइपिंग वाला, ठीक है। और अभी आपको टाइपिंग बताते हैं क्या टाइपिंग मांगा है, ठीक है। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं। तो बत्तीस सेंटर, बत्तीस सेंटर में आप अपना चूज कर सकते हो जो आपके नज़दीकी हो, तो अब कोई दिक्कत नहीं दोस्तों, ठीक। अब आते हैं दोस्तों एज पे। एज में जो आपका होना चाहिए दोस्तों, एक सात दो हज़ार अट्ठारह को the candidate should be not to born, ठीक है, दो जुलाई उन्नीस सौ अठहत्तर से लेके एक जुलाई दो हज़ार के बीच में पैदा होना चाहिए, उसके ऊपर का मान्य नहीं होगा दोस्तों। और अगर मान्य होगा तो ओबीसी को जानते हैं जो आरक्षण मतलब पाँच परसेंट पाँच साल है, ठीक, एससी को भी पाँच साल है, तो वो आप अपना बेनिफिट ले सकते हैं अगर चाहे तो, ठीक है। अगला दोस्तों देखते हैं, ये कोई दिक्कत नहीं है, ये सब फर्जी है। देखिए इंपॉर्टेंट दोस्तों ये है, ठीक है, there will be one common offline, ठीक है, ऑफलाइन एग्जाम होगा, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Which of the सौ ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन, सौ क्वेश्चन आते हैं जैसे पिछली बार आया था, ठीक। Five candidate candidate in order of merit written examination shall be short listed. देख लीजिए दोस्तों, मैं आपको फिर से आज एक चीज़ बता दे रहा हूँ, ठीक है, कि आरक्षण, ठीक, आपको शुरुआत में नहीं मिलेगा, ठीक है। जैसे मैं एग्जाम्पल के तौर पे आपको बता दे रहा हूँ, जैसे आपको दोस्तों सौ सीट है, ठीक, सौ सीट में पचास जनरल के हैं, मतलब पचास अनारक्षित हैं, पच्चीस ओबीसी और पच्चीस जो है एससी, ठीक। तो इसमें पाँच गुना बुलाया दोस्तों, तो पाँच गुना से इससे गुणा कर दीजिए, ठीक है, पचों पच्चीस, मतलब दो सौ पचास लड़के सिलेक्ट होंगे जनरल के। भले मेरिट इनकी कम जाएगी, जितने लड़के जनरल में रहेंगे दोस्तों उनके अनुसार शॉर्ट लिस्ट कर दिया जाएगा। लेकिन दोस्तों अंत में जाके एक दो नंबर सबका जनरल का क्या नाम है ओबीसी के मुकाबले कम हो जाएगा, ठीक है। मतलब जनरल का ज़्यादा रहेगा, ओबीसी का कम हो जाएगा, क्योंकि अंतिम में दोस्तों आरक्षण मिलता है, ठीक है। मैं आपको फिर से बता दे रहा हूँ, नहीं तो बाद में फिर वही होगा कि लोग लड़के कोर्ट जा रहे हैं। देखिए दोस्तों कोर्ट में कुछ नहीं होना है, कुछ हुआ बताइए, दो दो छः छः हज़ार रुपये लड़का चंदे चंदा दे दिए, और सुनील यादव कोई हैं दोस्तों, वो केस लड़ रहे थे, मुझे नहीं लग रहा कुछ हुआ होगा केस उसका, क्योंकि अभी तक कुछ सुना ही नहीं दिया। उसमें पहले से ही मेंशन, देखिए साफ साफ मेंशन रहता है नोटिफिकेशन में कि शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा, ठीक है, कैटेगरी और सब कैटेगरी के अनुसार। चलिए दोस्तों देखते हैं। देखिए दोस्तों दूसरा जो है दोस्तों टाइपिंग टेस्ट होना है आपको, ठीक है। तो टाइपिंग टेस्ट आप जानते हैं दोस्तों तीन हज़ार वर्ड आपको मिलेंगे दस दस मिनट के। हिंदी में जो है तीन हज़ार और हिंदी में तीन हज़ार नहीं मिलेंगे, सॉरी, हिंदी में ढाई सौ वर्ड और इंग्लिश में जो है तीन सौ वर्ड, ठीक। मेन इंपॉर्टेंट दोस्तों ये है कि अब की, ठीक, पिछली बार क्या था, तीन फॉन्ट दिया था, अब की क्या दे रहा है, सिर्फ इन्होंने कहा है कि हिंदी में जो है इनस्क्रिप्ट कीबोर्ड, ठीक। तो आपने जो दोस्तों इंस्क्रिप्ट कीबोर्ड सीखे होंगे, ठीक है, पुराने वाले, बहुत से लोग सीखे हैं, लेकिन मुझ जैसे लोग, कुछ लोग डाइवर्ट हो गए। तो क्योंकि इन्होंने दोस्तों फास्ट ट्रैक कोर्ट का निकाला था, तो उसमें इन्होंने कहा कि मंगल फॉन्ट लेंगे, इन्होंने कहीं मेंशन नहीं किया कि इंस्क्रिप्ट लेंगे कि रेमेंटन गेल लेंगे, ठीक है। तो उसमें क्या हुआ दोस्तों, लड़के जो है आ, कई लोग आप जानते हैं छटनी उतनी इतनी ज़्यादा हो गई, कई लोगों ने टाइपिंग ठीक से नहीं किया था, उनका नंबर अगर ज़्यादा था तो उनको भी शामिल कर लिया गया था फास्ट ट्रैक कोर्ट में। तो ये सेम टू सेम ऐसा प्रोसेस जैसे 2014 में लड़के कम थे तो टाइपिंग लोगों को नहीं आती थी तो ऐसा किया गया था। तो अब की लेकिन दोस्तों जब परमानेंट वाली वैकेंसी आई तो इन्होंने फिर ऐसा ही किया था, ठीक है। तो लड़के कोर्ट जाने लगे या कोर्ट जाने की धमकी देने लगे, आयोग में बार बार फ़ोन करने लगे, तो जिससे इन्होंने एक बार लिस्ट निकालनी पड़ी कि हम तीन फॉन्ट को वैलिड कर रहे हैं, ठीक है, तीन फॉन्ट वैलिड कर रहे हैं, रेमेडन गेल, इंस्क्रिप्ट एंड एक और कोई दोस्तों था मुझे याद नहीं आ रहा है, ठीक है। तो बताने वाली बात तो दोस्तों ये है कि अगर आपने टाइपिंग करना नहीं शुरू किया तो कोई दिक्कत नहीं, आप एक महीना भी शुरू कर दीजिए, एक महीने में आप इंग्लिश सीख जाएंगे और उसके बाद आराम से हिंदी इंग्लिश दोनों चलते रह, मतलब कंबाइन करके चलाते रहिए, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट बात दोस्तों ये है, आपको इंस्क्रिप्ट ही सीखना है, ठीक है, आप रेमेंटन गेल पे ना भागिएगा। अगला दोस्तों देखते हैं, interview shall not be part the selection process, ठीक। इंटरव्यू जो है सिलेक्शन का प्रोसेस का मतलब का पार्ट नहीं है। और कंबाइंड मेरिट दोस्तों बनेगी लिखित परीक्षा की, और जो पचास नंबर का पेपर होगा, ठीक है। और पेपर क्या आएगा दोस्तों, पेपर ये आएगा Hindi, English, general studies and mathematics. पिछली बार आपको मैं बता दूं दोस्तों, फास्ट ट्रैक कोर्ट का और परमानेंट की जो वैकेंसी दोस्तों आई थी हाई कोर्ट में, सिंपल देखिए दोस्तों इसमें एक कॉमन थी, ठीक, कॉमन ये बात थी कि परमानेंट वाली जो वैकेंसी का इतना पेपर सरल आया था कि उसकी मेरिट इतनी इसलिए हाई चली गई, ठीक है। और मैं आपको दोस्तों विश्वास मानिए, नीचे नीचे जो है टेलीग्राम का चैनल का लिंक है, ठीक है, और उस टेलीग्राम चैनल को लिंक को आप ज्वाइन कर सकते हैं। और मैं आपको लगभग मान के चलिए दोस्तों बारह तारीख तक मैं उस पर एक पेपर भेज दूंगा, दो के दोनों पेपर, ठीक है। तो आप खुद आकलन कर लीजिएगा कि पेपर कैसा आता है, ठीक। पेपर दोस्तों बहुत ही मतलब सरल आया था परमानेंट वाला, और फास्ट ट्रैक कोर्ट का दोस्तों काम चलाओ कठिन गया था, ठीक है। इसीलिए दोस्तों अस्सी नंबर गया था, अस्सी क्या चौरासी गया था ओबीसी का, ठीक है। और इसमें फास्ट ट्रैक कोर्ट वाले में दोस्तों गया था लगभग इकसठ नंबर। अब बताइए, सोचिए कितना डिफरेंस हो गया। तो पेपर के लेवल का डिफरेंस दोस्तों बहुत बड़ा अहमियत रखता है, ठीक है।
तो चलिए दोस्तों देखते हैं आगे। तो टाइपिंग पता ही है दोस्तों पच्चीस पच्चीस नंबर का होगा। आपको दोस्तों हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी माननी पड़ेगी। अब इसमें भी दोस्तों दिक्कत ये है कि ये पेपर जो है, ये क्या नाम है, टाइपिंग जो है दोस्तों उस पर कराएंगे, क्या नाम है, सॉफ्टवेयर पे कि ऑफलाइन कराएंगे दोस्तों ये कंफर्म नहीं है। तो लेकिन आप अभी ऑफलाइन ही कीजिए, ठीक है, क्योंकि इस पर लिखा है the selection committee had direction the fix minimum qualifying mark any one all of part the stage one offline written exam और स्टेज टू दोस्तों कुछ बताया नहीं है, सिर्फ लिख दिया टाइपिंग टेस्ट। तो टाइपिंग टेस्ट जो है वो ऑफलाइन होगा ऑनलाइन होगा ये नहीं पता चल पाएगा, ठीक है, ये आपको अंतिम में। लेकिन दोस्तों अगर आप ऑफलाइन अभी से करना शुरू कर देंगे तो आपके लिए बहुत ही बेनिफिट रहेगा, ठीक है। तो मुझे लगता है दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा वैकेंसी। अब देखिए दोस्तों कुछ जो थी बातें मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मेरिट कितनी जाएगी और पेपर डाउनलोड कहाँ से करें। तो पेपर मैंने बताया था दोस्तों, नीचे टेलीग्राम के चैनल का लिंक होगा, ठीक, उसको एक्टिवेट कर लीजिए और उस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। आपको हमेशा अच्छी अच्छी वीडियो मिलते रहेंगे उसमें, ठीक है। तो उसको बारह तारीख तक मैं दो, दो या तीन पेपर दो हज़ार चौदह का, दो हज़ार सत्रह का जो फास्ट ट्रैक था, ठीक है, और दो हज़ार सत्रह का ही जो मतलब वो आया था, क्या नाम है, परमानेंट की तीनों पेपर मैं आपको अपलोड कर दूंगा। देखिए दोस्तों दो हज़ार ग्यारह में जो मेरिट गई थी लगभग मुझे याद है तिरपन की समथिंग गई थी, तिरपन ऊपर नंबर, और बाद में जितना भी लोगों ने तिरपन या उससे कभी कम नंबर उनचास नंबर मारा था लोगों ने, उनको बुलाया गया था टाइपिंग के लिए। और टाइपिंग में दोस्तों अच्छी बात यह है कि जिन लोगों ने टाइपिंग ठीक से, मतलब अगर इंग्लिश हिंदी नहीं आती थी, अगर उन्हें इंग्लिश ही ठीक से मार के चले आए हैं तो उन लोगों को सिलेक्शन हो गया था। जो लड़के पुराने सिलेक्टेड कैंडिडेट हैं वो जानते हैं। लेकिन अब की ऐसा नहीं है दोस्तों, सभी लड़के टाइपिंग सीख चुके हैं। मैं खुद टाइपिंग मतलब गया था देने, तो लगभग इसके परमानेंट वाले में दोस्तों उसमें बहुत लड़के सब लोग टाइपिंग अब जान गए हैं। <clears throat> क्योंकि दोस्तों आपको पता होगा अच्छे अच्छे इंस्टीट्यूट खुल गए हैं और लड़कों की जब सिलेक्शन हो जाता है दोस्तों तो वो जी तोड़ मेहनत करते हैं। तो आप टाइपिंग में जाइए। अभी तो फिलहाल दोस्तों मैं तो कह रहा हूँ आप परीक्षा पे जाइए, ठीक, परीक्षाओं पे ध्यान दीजिए अपने। और अगर आप मान के चलिए दोस्तों नब्बे पंचानबे टारगेट बना के चलिए, सौ में से पंचानबे नब्बे लाना है, ठीक है। बहुत कठिन नहीं है दोस्तों, बहुत ही सरल है। थोड़ा सा इंग्लिश में मेहनत करना है बस, ठीक, और कुछ नहीं। तो उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आएगा, ठीक है। और अगर दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ दोस्तों लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों शेयर कीजिए अपने दोस्तों को, क्योंकि इस शेयर से ही मतलब कुछ भला हो जाएगा मेरा, ठीक। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।